गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज मैंने आपके लिए, वैसे मैंने आपको पहले से ही पढ़ा रखा है कि दो अक्षर वाले शब्द कौन से होते हैं। तो आज मैं आपको दो अक्षर वाले शब्दों का जोड़ बता रही हूँ। क्या बता रही हूँ? दो अक्षर वाले शब्दों का जोड़। तो देखो, इसमें मैंने आपके लिए सबसे पहले फ़र्स्ट बना रखा है र स। र आपको ये पढ़ना है, प्रैक्टिस करनी है इसे पढ़ने की। क्या है र? क्या है? र। अरे क्या? स। तो क्या बनाए? र, स, रस। तो ये देखो, हम क्या है, कोई जूस पीते हैं, वो कोई भी चीज़ें पीने की चीज़ें होती हैं तो उसको क्या गिलास में या कप में पीते हैं। तो देखो आप, ये क्या बना? र, स, रस। क्या बना? र, स, रस। फिर देखो दूसरा वाला, फिर दूसरा मैंने आपके लिए क्या बनाई है? बस बनाई है, गाड़ी। क्या बनाई है? बस। तो इसको आपको पढ़ने का प्रयास करना है। क्या लिखा हुआ है? ब, क्या लिखा हुआ? ब, स, बस। क्या है? मिलाएँगे इसे तो क्या बनेंगे? ब, स, बस। तो उसको हम यहाँ पे लिख देंगे, क्या बनेगा? ब, स, बस। फिर देखो आप उससे आगे फिर लिखा हुआ द, क्या लिखा हुआ है? द। पहले देखो क्या लिखा हुआ द. ये क्या? स। क्या लिखा हुआ? स। तो क्या बनाए? द, स, दस। तो इसको मिला के लिखेंगे तो क्या बनेगा ये? पहले ये वाला द आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा? स। द, स, दस। फिर उसके बाद देखो आपके लिए क्या बनाया है। ये क्या दिख रहे हैं आपको? दिख रहे हैं ये ग्रीन ग्रीन क्या दिख रहे हैं? पेड़ दिख रहे हैं। तो ये क्या है? पेड़ कहाँ मिलते हैं हमें? वन में मिलते हैं। तो देखो वा, क्या लिखा? वा ना वन। क्या है? वा ना वन। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, इनको पढ़ के इनको जो फिर जोड़ना है तो आपको अक्षर बनाने आ जाएँगे। सबसे पहले हमने बनाया र स रस, ब स बस, ये बस बनी हुई है। ये क्या? द स दस, दस देखो टेन, टेन को क्या कहते हैं हिंदी में? दस कहते हैं। तो बना हुआ टेन बना हुआ है। फिर देखो व ना वन, ये क्या है? वन बने हुए हैं, पेड़ बने हुए हैं। तो ये क्या है? आपको इसको पढ़ के फिर क्या करना है, पहले इन्हें पढ़ना है, फिर अक्षरों को जोड़ना है। तो अक्षर को जोड़ोगे आप तो क्या बनेगा? फिर शब्द बनेगा। दो अक्षरों का जोड़, ये दो अक्षर हैं, इनको जोड़ के हम क्या है, शब्द बनाते हैं। इसके बाद मैंने एक छोटा सा आपके लिए दूसरा तैयार किया है। इसमें आप करोगे जैसे देखो ये क्या है, मैंने कुछ पिक्चर बना रखी है। देखिए आप, सबसे पहले आपको क्या दिख रहा है? घर दिख रहा है। फिर देखो ये क्या है, रास्ता। रास्ता को क्या कहते हैं? रास्ते को क्या कहते हैं? पथ। क्या कहते हैं? प थ पथ। उसके बाद क्या बना हुआ है? उसके बाद बना हुआ है टब। क्या बना हुआ है? टब। उसके बाद क्या पिक्चर दिख रही है आपको? वक। क्या बना हुआ है? वक। उसके बाद देखो ये आपको सबको पता है क्या है ये? जग, जिससे क्या करते हैं हम? पानी निकालते हैं, हाथ मुंह धुलते हैं, तो ये क्या है? जग। और उसके बाद फिर लास्ट में बना रखे हैं छोटे छोटे जो थोड़ा सा ये पेड़ बने हुए हैं, ये क्या है? वन। अभी मैंने आपको बताया था क्या है ये? वन है। तो ये क्या है? वन। तो आपको इनसे क्या करना है? मिलान करना है। जो ये चित्र बने हुए, ये पिक्चर बनी हुई है और जो मैंने यहाँ से लिखा हुआ, इनसे हमको क्या करना है? मैच करना है। तो जब हम मैच करेंगे बेटा तो कैसे करेंगे? देखो सबसे पहले है आपकी पिक्चर घर। क्या है? घर। तो अगर आपको यहाँ पे पढ़ना आता है कि क्या लिखा हुआ, घर घर, क्या लिखा हुआ, घर घर, तो आप इसको तुरंत मैच कर सकते हो ये। फिर दूसरा देखो ये क्या है? रास्ता। रास्ते को क्या कहते हैं? पथ कहते हैं। जिस रास्ते से हम जाते हैं, चलते हैं, उसे क्या कहते हैं? पथ। तो अगर आपको पढ़ना आ गया प थ पथ, तो क्या है, आप इसको मैच कर लोगे, प थ पथ। फिर उसके बाद आपको दिख रहा है टब, तो टब तो सबके घर में रहता है, सबको जानते टब। तो ये पढ़ना भी आना चाहिए। क्या लिखा हुआ है? ट ब। क्या लिखा हुआ है? ट ब। तो आपको इसको यहाँ से यहाँ मैच कर देना है, बस इसको टच करना बस। उसके बाद देखिए आप फिर क्या पिक्चर बनी हुई है, देखो जरा सब देखो। तो इसमें क्या है, ये वक बना हुआ, क्या है? वक। तो आपको अगर यहाँ से पढ़ना है कि वक कहाँ लिखा हुआ, इनमें से पढ़ना है आपको, वक कहाँ पे लिखा हुआ, तो ये लिखा हुआ यहाँ पे व का वक। तो आपको इसको यहाँ से यहाँ मैच कर देना है वक पे ये। और फिर उसके बाद है आपका ज ग जग। तो इसमें से पढ़ोगे आप, देखोगे कहाँ पे लिखा हुआ जग, तो ये क्या बन जाएगा आपका जग। क्या बन जाएगा? जग। तो ये आपका जग हो गया। फिर उसके बाद देखो, ये देखो वन है ना, तो वन आपके ये बहुत सारे ग्रीन ग्रीन जो वन होते हैं, ये क्या लिखा, अब कौन सा छूटा आपका, ये ये आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको ये पढ़ने आने चाहिए, तब जाके आपको अब समझ में आएगा। जैसे पिक्चर देख लिया, फिर ये पढ़ने आ गए आपको, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि आप उसको समझ सकते हो। तो सबसे पहले था हमारा ट ब टब, फिर था हमारा व न वन, फिर था घ र घर, फिर था ज ग जग, फिर क्या था प थ पथ, फिर क्या था व का वख। तो ये सब क्या है, दो अक्षर वाले शब्द हैं। क्या है? दो अक्षर वाले शब्द। तो यहाँ पे तो आपने इनको मैच करना सीखा, मिलान करना सीखा, पहचान के मिलान करना, और यहाँ पे आपने सीखा, यहाँ पे क्या सीखा था आपने, इनको जोड़ के शब्द बनाना। तो आपकी समझ में आया होगा, आप इसको ध्यान दोगे, इस पे बार बार पढ़ने की कोशिश करोगे तो आपकी समझ में आ जाएगा और क्या है, आपको मज़ा भी आएगा। तो आपने जो मैंने आपको ये काम दी, वो किया है, पढ़ाया है, आपको समझाए, आप इसको कॉपी पे लिखोगे। पिक्चर बनाने की ज़रूरत नहीं है, जो मैंने शब्द लिखे हैं उन शब्दों को ही आप कॉपी पे लिखोगे। Thank you.